I still remember those days जब बीटेक ख़त्म होने को था और हाथ में कोई जॉब नहीं थी, कोई ऑन कैंपस प्लेसमेंट नहीं हुई थी और दिन नहीं महीने निकल गए थे। I was very sad, very disappointed क्योंकि मेरा एकेडमिक स्कोर हमेशा से बहुत अच्छा रहा। चार साल बीटेक का मैंने अच्छे खासे मन लगा के पढ़ाई की, मेहनत की, अच्छे परसेंटेज भी आए, लेकिन एट द एंड जो चीज़ चाहिए होती है प्लेसमेंट, वो मेरे पास नहीं थी। ऐसा नहीं था कि मैं जॉब के लिए अप्लाई नहीं करती थी, मैंने Off campus बहुत सारे प्लेसमेंट में बैठी, आसपास के जितने भी कॉलेजेस में कंपनीज आती थी मैं अपडेट रखती थी और हर जगह हर प्लेसमेंट में बैठ जाती थी कि भाई कहीं पर कहीं भी स्टार्टिंग में लग जाए, एक बार स्टार्ट हो जाए करियर, उसके बाद फिर आगे का देख लेंगे। स्टिल रिमेंबर बहुत सारी स्टार्टअप्स आती थी जिनके नाम भी नहीं सुने कभी, और कोई 8000 पर मंथ दे रहा है तो कोई 10000 पर मंथ दे रहा है, लेकिन इतने सारे बच्चे पार्टिसिपेट करते थे अलग-अलग कॉलेजेस से और एट द एंड वो सिर्फ दो या तीन बच्चों को सिलेक्ट करके ले जाती थी। बट बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटमेंट हो जाती थी कि आपके ने एप्टीट्यूड क्लियर किया, फर्स्ट राउंड क्लियर किया, कई बार आप सेकेंड राउंड में रह गए, कई बार आप थर्ड राउंड में रह गए, समझ में नहीं आता कहाँ पे लैक कर रहे हैं। और वो एक ऐसा टाइम था ना, क्योंकि आपकी बीटेक कंप्लीट हो चुकी है, आप ग्रेजुएट हो चुके हो, आप अब बस जॉब के लिए अप्लाई कर रहे हो और वेट कर रहे हो कि कब वो सही टाइम आएगा कि आप ज्वाइनिंग कर लो, राइट। मुझे याद है कि मेरा जून में सब कुछ कॉलेज वॉलेज का ख़त्म हो गया था, सारी डिग्री मेरे पास आ गई थी और फेब का टाइम था, मेरी कोई प्लेसमेंट नहीं हुई थी। वो एक ऐसा टाइम था जब मैंने डिसाइड कर लिया था कि ऑलरेडी एक साल वेस्ट होने को आया है, ड्रॉप हो गया है, तो मैं और टाइम वेस्ट नहीं करूँगी। अगर जॉब नहीं लग रही है तो मैं या तो एम टेक परस्यू कर लेती हूँ या फिर मैं एम बी ए में एडमिशन ले लेती हूँ, कम से कम अपना कोर्स ही कंप्लीट कर लेते हैं आगे खाली बैठने से अच्छा भाई। लेकिन कहीं ना कहीं फिर वही बात है कि मैं ये ऑल्टरनेटिव ढूंढ रही थी क्योंकि मुझे जो चीज़ चाहिए थी वो नहीं मिल रही थी, जॉब नहीं मिली थी। सबसे बड़ा ड्रॉबैक जो मुझे उस टाइम पे लगा कि भाई कोई अप्रोच नहीं है। उस टाइम समझ में आया कि अगर आपके कोई बड़े भाई बहन या आपके कोई रिलेटिव अगर इस फील्ड में ऑलरेडी हैं तो भाई आप उसको अप्रोच कर सकते हो, तो वो आपको रेफ़र कर सकता है, वो एक बहुत बड़ी हेल्प मिल जाती है आपको। लेकिन मेरे पास कोई ऐसा हेल्प नहीं थी, किसी का बैकग्राउंड IT sector में नहीं था, तो मेरा था कि ठीक है अब नहीं हो रहा है तो अब ज़्यादा नेगेटिव होने से तो फ़ायदा नहीं है, मैं अपना कॉलेज में एडमिशन ले लूँगी और आगे पोस्ट ग्रेजुएशन में परस्यू कर लूँगी। लेकिन फेब्रवरी का टाइम था और एक दिन मैंने अचानक शाम के टाइम बैठ के अपनी जीमेल खोली और उसमें मेल आ रखी थी HCL की Off campus placement, जो कि दिल्ली में होना था नेक्स्ट डे। भाई शाम को मैंने मेल देखी और मैंने अपने घर में घर वालों को बोला कि भाई मुझे इस Off campus placement में बैठना है, प्लीज़ मेरे साथ मॉर्निंग में चल चल लेना दिल्ली के लिए। पापा मेरे साथ रेडी हुए और मुझे अब भी याद है हम सुबह सुबह अर्ली मॉर्निंग हमने सिक्स ओ क्लॉक बस पकड़ी और हम दिल्ली के लिए निकल गए। और भाई यहाँ पे आके आठ साढ़े आठ बजे हम दिल्ली आ गए थे और उसके बाद अपना Off campus placement के लिए मैं चली गई थी। अंदर एंट्री ले ली थी कॉलेज में जहाँ पे off campus placement हो रहा था नाइन के अराउंड और जबकि मेरा नंबर एप्टीट्यूड में आया करीब बारह एक बजे। इतने बच्चे थे भाई। भाई मुझे लगा कि पता नहीं यहाँ पर भी होगा या नहीं होगा कि इतने सारे बच्चों को देख के कहीं ना कहीं एक इनसिक्योरिटी आ रही थी। वही एक दिन था जो बहुत बड़ा टर्निंग पॉइंट रहा मेरी लाइफ के लिए, क्योंकि उस दिन मेरा एप्टीट्यूड हुआ बट मैं श्योर नहीं थी कि क्या रिज़ल्ट होगा। मैंने पापा को भी, मैं आई मतलब मैं एप्टीट्यूड से जब बाहर आई तब दोपहर के तीन चार बज चुके थे। बाहर आई, मैंने पापा को बोला, भाई पता नहीं क्या होगा, इतने सारे बच्चे आ रखे हैं बट let's see हम चले गए वापस घर। उसके बाद चार पाँच दिन बाद मेरे पास एक और मेल आई HCL से कि भाई आपका फ़र्स्ट राउंड क्लियर हो गया है, अब आपका सेकंड और थर्ड राउंड होगा और फिर वापस से एक डेट आई कि इस पर्टिकुलर दिन आपके इस कॉलेज में ये सेकेंड और थर्ड राउंड होगा। फिर अगेन हम अर्ली मॉर्निंग दिल्ली आए और फिर वहाँ पे मेरा सेकंड राउंड हुआ और मुझे अब भी याद है कि मैं सेकंड राउंड में बहुत ज़्यादा नर्वस थी। एक तो बहुत सारे बच्चे आ रखे थे प्लेसमेंट के लिए और अच्छा गया मेरा सब कुछ, कोडिंग वोडिंग उन्होंने मुझसे कोड लिखवाए, बहुत सारे टेक्निकल क्वेश्चन पूछे, लेकिन सब अच्छे से हुआ। उसके बाद फिर एचआर राउंड भी हुआ और मैनेजर राउंड भी हुआ, वो भी बहुत ही अच्छे गए। और सेम दिन और सेम दिन मुझे ये फीलिंग आ गई थी कि भाई हो सकता है 80-90 परसेंट चांसेस है कि मेरा यहाँ पर प्लेसमेंट हो जाएगा। और जैसे ही मैं बाहर आई ना तो बहुत सारे पेरेंट्स वहाँ पर ऑलरेडी खड़े हुए थे क्योंकि अपने अपने मतलब बच्चों के साथ आ रखे थे। और मैंने कई पेरेंट्स के लिटरली मैंने खुद सुना है फ़ोन पे, वो बातें कर रहे थे, किसी भी किसी कोई नोन होगा जो उनका उस टाइम पे HCL में होंगे और उनसे बातें कर रहे थे कि ये मेरा बच्चा है और ये कर रहा है, देख लेना थोड़ा सा उसका जुगाड़ वुगाड़ के लिए वो देख रहे थे। लेकिन मैं आई, I was happy, लेकिन स्टिल जब तक रिजल्ट नहीं आ जाता था तब तक मुझे भी कोई श्योर नहीं था। और फिर वो दिन आया अगले 10-12 दिन बाद जब मेरे पास मेल आई कॉन्ग्रेचुलेशन की कि you are a part of now HCL। I was very happy. मैंने घर वालों को सबको बताया कि अब मुझे एम टेक वेम टेक वो सब करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, मेरा HCL में हो गया है। और ज्वाइनिंग डेट भी आ गई थी कि नेक्स्ट टेन फिफ्टीन डेज़ में मेरी ज्वाइनिंग थी। बहुत ज़्यादा खुश थी और उन्होंने पासपोर्ट वासपोर्ट के लिए कुछ कुछ फॉर्मेलिटीज़ थी जो उनकी पूरी करनी थी, कुछ फॉर्म फिल करने थे और कुछ कुछ चीज़ें अपलोड करनी थी, तो मैंने सब फॉर्म भरे, सारी फॉर्मेलिटीज़ उनकी पूरी की। और वो एक ऐसा मोमेंट था ना जब मैं बहुत ज़्यादा खुश थी, मतलब वो एकदम से होता है ना कि आपने उम्मीद करनी छोड़ दी और अब आप अब आप पूरा मतलब कहीं ना कहीं माइंड सेट कर चुके हो कि भाई नहीं हो रहा है, ठीक है मैं अब दूसरा ऑल्टरनेटिव की तरफ मैं चल लूँगा। लेकिन एकदम से कुछ ऐसा हो जाए कि आप जो चाहते थे पहले आपकी वही विश पूरी हो जाए तो बहुत ज़्यादा खुशी मिलती है। तो मुझे बहुत अच्छा लगा, मेरे घर वालों को भी बहुत अच्छा लगा कि भाई चलो लड़की ने मेहनत करी, इतने चार साल मेहनत की और अभी भी ये लगी रही, कहीं ना कहीं इसकी मेहनत थी, इसका हार्डवर्क था कि इसको ये रिज़ल्ट मिला। तो मतलब एट the end मैं यही कहना चाहूँगी यार कि मतलब ठीक है, आप उम्मीद मत छोड़ो, एक पॉजिटिव रहना बहुत ज़रूरी है। I know कि आप कितना भी सोच लो, बट कई बार सिचुएशंस ऐसी आती हैं कि आप ना चाहकर भी पॉजिटिव नहीं रह पाते और आपको ऑल्टरनेटिव्स देखने पड़ते हैं। बट जो चीज़ आप चाहते हो उसके लिए होप मत छोड़ो, उसके लिए ट्राई करना मत छोड़ो, उसके लिए हार्डवर्क मत छोड़ो। सो, यही था मेरी आज की वीडियो का मेन मोटो। I hope कि आप लोगों को काफ़ी कुछ इससे सीखने को मिलेगा। तो इसके साथ ही मिलेंगे अपनी अगली वीडियो में। Till then take care of yourself and your family. Bye.